Hello dear students, welcome back to the English classes of Sajid sir. Students, upon report writing सीख रहे थे और report writing में अब तक अपन कुछ टॉपिक्स पे रिपोर्ट सीख चुके हैं। उम्मीद करता हूँ कि report writing से रिलेटेड जितनी वीडियोस मैंने यूट्यूब पे अपलोड की है उन सभी वीडियोस को आपने वॉच कर लिया होगा। अगर आपने अभी तक उन वीडियोस को वॉच नहीं किया है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उस सभी वीडियो के लिंक डाल रहा हूँ, वहाँ से आप उन वीडियोज़ को एक एक करके वॉच कर लेना और अपनी इंग्लिश की नोटबुक के अंदर नोट कर लेना। उसके बाद स्टूडेंट आज की वीडियो के बारे में चर्चा करते हैं। तो स्टूडेंट बता देता हूँ कि आज की वीडियो में भी अपन रिपोर्ट सीखने वाले हैं, एक ऐसे टॉपिक पे रिपोर्ट सीखने वाले हैं जो 2021 के अंदर यानी कि पूछे जाने की पूरी पूरी संभावना है। और वह जो टॉपिक है जिस पे अपन रिपोर्ट सीख रहे हैं वह टॉपिक है a blood donation camp. Student मैं आपको बता देता हूँ इस बार के लिए क्लास ट्वेल्थ में जो रिपोर्ट पूछी जाएगी वो दो ऐसे टॉपिक है जिस पे यानी कि पूछे जाने की पूरी पूरी संभावना है। एक टॉपिक जो आज अपन कर रहे हैं ए blood donation camp, और एक जो वेरी इंपॉर्टेंट और है वो है District Level Athletics Tournament, जो अपन लास्ट वीडियो के अंदर यानी कि समझ चुके हैं। उम्मीद करता हूँ कि उस वीडियोज़ को आपने वॉच कर लिया होगा। अगर आपने नहीं किया है तो दोबारा कहता हूँ उस वीडियो को आप ज़रूर देखना, लास्ट तक वॉच करना, क्योंकि एग्जाम में पूछे जाने की पूरी पूरी संभावना है। ए blood donation camp ये जो रिपोर्ट सीख रहे हैं स्टूडेंट, बता देता हूँ कि blood donation camp पर नोटिस एग्जाम में पूछा जा चुका है और रिपोर्ट अभी तक यानी नहीं पूछी गई है। तो ये रिपोर्ट आप ज़रूर वॉच कर लेना, अपनी कॉपी के अंदर नोट कर लेना और अच्छे से लर्न कर लेना। तो चलो स्टूडेंट अपन इस रिपोर्ट को स्टार्ट करते हैं, सीखते हैं किस तरह से रिपोर्ट आप यानी कि कॉपी के अंदर लिखोगे एग्जाम में अगर आ जाए तो। सबसे पहले मैं आपको बता चुका हूं पहले भी, आप कोई भी रिपोर्ट लिखते हो तो उसका टाइटल लिखिए कैपिटल लेटर के अंदर, बड़े अक्षरों के अंदर आपको लिखना है और उसको अंडरलाइन कर देना है। तो अपन किस पे लिख रहे हैं, ए blood donation camp पे। तो ये आपने टाइटल लिखा और उसको अंडरलाइन कर दिया। उसके जस्ट नीचे वाला लाइन में स्टूडेंट आपको करना क्या है, जो रिपोर्ट जो आप लिख रहे हो वह रिपोर्ट किसके द्वारा लिखी गई है, बाई लगा करके उसका नेम दे दीजिए, जैसे बाई साजिद, बाई साजिद के द्वारा लिखी जा रही है। अब कोमा लगा करके उसका डेजिग्नेशन दे दीजिए, उसका पद क्या है, बाई साजिद, साजिद कौन है, स्टूडेंट रिपोर्टर, या क्या लिख सकते हो बाई साजिद राजस्थान पत्रिका रिपोर्टर, जो भी है वो आप इस तरह से यानी ब्रैकेट में लिख सकते हो जैसे मैंने यहाँ पे लिखा है। उसके बाद स्टूडेंट आपको एक लाइन छोड़नी है। लाइन छोड़ने के बाद जो अपन ने फॉर्मेट किया था, format of report on event, उसी के अकॉर्डिंग अपन यानी ये रिपोर्ट करने वाले हैं। आपने उस वीडियो को वॉच कर लिया है, अगर आपने कर लिया तो ये रिपोर्ट आप अच्छे से यानी कि एग्जाम के अंदर यानी कि कर लोगे। तो उस उस वीडियो को भी आप ज़रूर वॉच कर लेना। तो देखिए स्टूडेंट, सबसे पहले अपन क्या लिखेंगे, नेम ऑफ पैलेस। जिस जगह की आप रिपोर्ट लिख रहे हो उस जगह का नाम लिखोगे। जैसे ये रिपोर्ट कहाँ की है, बाडेट की है, तो आप क्या लिखोगे, बाडेट लिखोगे। थोड़े बड़े अक्षरों में लिख देना, हाईलाइट कर देना। उसके बाद कोमा लगा दीजिए। कोमा लगाने के बाद आपको क्या करना है, राइटिंग ऑफ डेट, यानी जिस तारीख को आप यानी कि क्या कर रहे हो, रिपोर्ट लिख रहे हो, वो तारीख लिखोगे। तो कहाँ की है रिपोर्ट, बाडेट की। अगर झुंझुनू के अंदर ये कैंप लगा है तो आप क्या लिख दोगे, झुंझुनू लिख दोगे। मलसीसर में लगा है तो क्या लिख दोगे, मलसीसर लिख दोगे। अलसीसर में लगा है तो अलसीसर लिखोगे। उसके बाद कोमा लगाइए। उसके बाद जिस तारीख को आप रिपोर्ट लिख रहे हो वो तारीख लिख दीजिए। जैसे रिपोर्ट आप कितने तारीख को लिख रहे हो, 16 अक्टूबर 2020 को, तो ये आप यानी कि इस तरह से लिख दोगे, ठीक है। उसके बाद डैश लगाइए। डैश लगाने के बाद आप क्या करोगे, रिपोर्ट स्टार्ट करोगे उसी के आगे से। जैसे अपन ने फॉर्मेट में पढ़ा कि आप रिपोर्ट स्टार्ट करते हो तो सबसे पहले टाइटल ही लिख दीजिए, उससे ही शुरुआत कर दीजिए। अपना टाइटल क्या है, ए Blood Donation Camp. तो अपन ने शुरुआत क्या कर दी, ए Blood Donation Camp कि एक Blood Donation Camp was organised, कि एक Blood Donation Camp का आयोजन किया गया ऑन द ओकेजन ऑफ, किस अवसर पे, डॉक्टर अब्दुल कलाम्स बर्थडे, कि डॉक्टर अब्दुल कलाम के यानी कि जन्म दिवस पर, ऑन कितने तारीख को, 15 अक्टूबर को। डॉक्टर अब्दुल कलाम का यानी जन्म दिवस कब आता है, 15 अक्टूबर को आता है। बाई किसके द्वारा ऑर्गेनाइज किया गया, बाई एन एनजीओ के द्वारा, by eco club, by Lions club, जिसके द्वारा भी किया गया, ठीक है। इन कहाँ पर, अब कहाँ पे आयोजन किया गया, अब in Adarsh government senior secondary school Badet, यहाँ पे यानी इसका आयोजन किया गया। तो यानी कि ये जो तारीख है, जिस तारीख को यानी कि ये कैंप हुआ वो भी लिख दी अपन ने, किसके द्वारा लगाया गया और कहाँ लगाया गया। तो स्टूडेंट समझ आ गया होगा आपको। तो दोबारा पढ़ लेते हैं कि एक Blood Donation Camp was organised, एक Blood Donation Camp का आयोजन किया गया किस अवसर पे, डॉक्टर अब्दुल कलाम के जन्म दिवस के अवसर पे। कब, 15 अक्टूबर को ये, और लिख कब रहे हो आप, 16 अक्टूबर को, ठीक है स्टूडेंट। किसके द्वारा लगाया गया ये, बाई एन एनजीओ के द्वारा या बाई यूथ क्लब के द्वारा, बाई लॉयंस क्लब के द्वारा। कहाँ लगाया गया, in Adarsh government senior secondary school Badet के अंदर, ठीक है स्टूडेंट्स। ऐसा आप लिख देना, आपको फुल मार्क्स यानी कि मिलेंगे। अब देखिए आगे आप क्या लिखोगे, a team of doctors and nurses had arrived, कि एक डॉक्टर और नर्स की जो टीम है वो पहुँची फ्रॉम मेडिकल कॉलेज चूरू से। कहाँ से पहुँची, यानी कि टू कलेक्ट द ब्लड, क्या कलेक्ट करने के लिए, ब्लड कलेक्ट करने के लिए, क्योंकि Blood Donation Camp है तो इसमें यानी कि डॉक्टर और नर्सेज की यानी टीम की ज़रूरत पड़ेगी। तो आप क्या लिख दोगे, a team of doctors and nurses had arrived, कि डॉक्टर्स और नर्सेज की जो टीम थी वो पहुँची। कहाँ से पहुँची, from S M S hospital Jaipur या फ्रॉम मेडिकल कॉलेज चूरू से। किसके लिए पहुँची, टू कलेक्ट द ब्लड, ठीक है स्टूडेंट। अब आगे आप क्या लिखोगे, द कैंप स्टार्टेड, कैंप की शुरुआत हुई एट टेन ए एम। कैंप कितने बजे शुरू हुआ, यानी कि 10 बजे यानी कि शुरू हुआ। उसके बाद आप क्या कीजिए, यानी कि चीफ गेस्ट बता दीजिए या किसके द्वारा इनोग्रेट किया गया, कैंप का उद्घाटन किया गया, तो आप क्या लिखोगे, the chief guest of the camp was the MLA of the locality. कि the chief guest of the camp, camp का जो मुख्य अतिथि थे वो कौन थे, यानी कि एमएलए थी ऑफ ऑफ द लोकलिटी, मतलब हमारे क्षेत्र की जो एमएलए थी जिसका नेम क्या है, रीटा चौधरी, वो क्या थी, चीफ गेस्ट थी। तो यहाँ पे आप क्या लिख सकते हो, the chief guest of the camp was the collector of Jhunjhunu कर सकते हो, the chief guest of the camp was the MLA of यानी कि द लोकलिटी जिसका नाम क्या है, यानी रीटा चौधरी। आप इस तरह से आप उसका नाम लिख सकते हो। उसके बाद आप क्या लिखोगे students, she inaugurated the camp, उसने कैंप का इनोग्रेट किया, उद्घाटन किया, by cutting the ribbon, ribbon काट करके, ठीक है स्टूडेंट। और she herself donated the blood, और उसने स्वयं ने ब्लड डोनेट किया, एंड मोटिवेटेड ऑल, और सबको मोटिवेट किया to donate blood, blood donate करने के लिए, ठीक है स्टूडेंट्स। इस तरह से यानी कि जो चीफ गेस्ट था उसने रिबन काट करके यानी कि इसकी यानी कि उद्घाटन किया, चीफ गेस्ट का नेम दे दीजिए, उसने भी यानी कि ब्लड डोनेट किया। लाइन लिखना चाह रहे हो तो आप लिख दीजिए, नहीं लिखते हो तो कोई दिक्कत नहीं है। और उसने क्या किया, सभी यानी कि जो लोग थे उनको यानी कि मोटिवेट किया ब्लड डोनेट करने के लिए। उसने क्या कहा वो लाइन लिख दीजिए, लिखना चाह रहे हो तो। अगर आपके पास और लाइन्स है ज़्यादा तो आप वो लाइन लिख दीजिए। शी सेड that, उन्होंने कहा कि आवर डोनेटेड ब्लड, कि हमारा डोनेट किया हुआ ब्लड है वो कैन हेल्प, हेल्प कर सकता है ए डाइंग पर्सन, एक मरते हुए यानी कि आदमी की मदद कर सकता है। सो इसलिए we should donate our blood, इसलिए हमें क्या करना चाहिए, हमें हमारा ब्लड है वो डोनेट करना चाहिए in the name of humanity, humanity के नाम पे, मानवता के नाम पे, ठीक है स्टूडेंट, ऐसा आप लिख देना। उसके बाद आप क्या लिखोगे, सेवरल स्टूडेंट्स, बहुत सारे स्टूडेंट्स ने गेव देयर वॉलेंट्री सर्विस, अपनी स्वैच्छिक यानी कि सेवाएं दी इन द कैंप, कैंप के अंदर। कि बहुत सारे स्टूडेंट्स थे जिन्होंने अपनी इच्छा से यानी कि सेवाएं दी कैंप में। कैसी सेवाएं दी, दे हेल्प द डॉक्टर्स, यानी जो स्टूडेंट्स थे उन्होंने डॉक्टर्स की हेल्प की और नर्सेज की हेल्प की इन अरेंजमेंट्स, व्यवस्थाएँ बनाने में, ठीक है स्टूडेंट, ऐसा आप लिख देना। उसके बाद आप क्या लिखोगे, sixty old and new student of the school, कि साठ पुराने और नए जो स्टूडेंट थे स्कूल के उन्होंने डोनेटेड देयर ब्लड, अपना ब्लड डोनेट किया इन द कैंप, कैंप के अंदर। ये लाइन लिख दोगे आप कि sixty old and new students of the school, साठ पुराने और नए जो स्टूडेंट थे स्कूल के उन्होंने इस कैंप में यानी कि ब्लड डोनेट किया। तो इस तरह से यानी साठ ने यानी ब्लड डोनेट किया तो कितना यूनिट हो गया, हर से यानी एक यूनिट यानी कि ब्लड है वो यानी लिया जाता है। तो sixty units of blood was collected, यानी कि कितना यूनिट ब्लड कलेक्ट किया गया इस कैंप में, 60 यूनिट जो ब्लड था वो कलेक्ट किया गया। उसके बाद आप क्या लिखोगे, द डोनर्स वर गिवन, जो डोनर्स थे, रक्तदान करने वाले थे, उसे दिया गया सम रिफ्रेशमेंट्स, कुछ अल्पाहार दिया गया, फ्रूट्स दिया गया, जूस दिया गया, एंड सर्टिफिकेट ईच, और प्रत्येक को क्या दिया गया, सर्टिफिकेट दिया गया। ये लाइन आप ज़रूर लिख देना। डोनर्स होते हैं जो ब्लड डोनेट करते हैं उसको यानी कुछ अल्पाहार दिया जाता है, फ्रूट दिया जाता है, जूस दिया जाता है, तो आप वो लाइन लिख दीजिए कि डोनर्स को क्या दिया गया, कुछ रिफ्रेशमेंट दिया गया तरोताज़ा होने के लिए, और क्या दिया गया, प्रत्येक डोनर्स को सर्टिफिकेट दिया गया। उसके बाद यानी कि स्कूल के अंदर हुआ है तो आप प्रिंसिपल भी यानी कि कुछ बोले, ऐसा भी आप लाइन लिख दो, नहीं लिखो तो कोई दिक्कत नहीं है। The principal of the school, school के जो प्रिंसिपल थे उन्होंने highlighted the need of the blood donation, उन्होंने हाईलाइट किया किसके बारे में, यानी कि हाईलाइट किया, प्रकाश डाला the need of blood donation की, ब्लड डोनेशन की जो आवश्यकता है उस पर यानी कि प्रिंसिपल ऑफ स्कूल ने यानी कि हाईलाइट किया, अपना विचार दिया। उसके बाद लास्ट की लाइन है, एक दो लाइन, एट द लास्ट, आखिर में, the doctors made all aware, doctors जो थे उन सब डॉक्टर्स ने यानी कि क्या किया, ऑल अवेयर, सभी लोगों को जागृत किया, डेट की there is no side effects, कि कोई साइड इफेक्ट नहीं होता है of donating blood, blood donate करने का। यानी कि लास्ट में डॉक्टर्स ने यानी सबको यानी कि क्या यानी कि कहा, क्या यानी कि जागृत किया कि कोई साइड इफेक्ट नहीं होता है ब्लड डोनेट करने से। Any person can donate blood, कोई भी पर्सन है वो ब्लड को डोनेट कर सकता है। आफ्टर एवरी थ्री मंथ्स, किसके बाद, प्रत्येक तीन महीने के बाद यानी कि कोई भी व्यक्ति है वो ब्लड डोनेट कर सकता है। तो the camp lasted for five hours, camp पाँच घंटे तक चला और it was a successful event, और ये क्या थी, एक सक्सेसफुल इवेंट थी। तो स्टूडेंट इस तरह से अपना ये रिपोर्ट है Blood Donation Camp का पूरा हुआ। उम्मीद करता हूँ कि आपको समझ आ गया है। अगर आपको समझ आ गया है तो लाइक कर दीजिए, दोस्तों में शेयर्स कर दीजिए। चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को आप सब्सक्राइब कर दीजिए और इसका आप स्क्रीनशॉट भी ले लीजिए ताकि आपको लिखने में आसानी रहे। Thank you very much.